Hello friends, welcome to the video lecture series on numerical integration. Previous video में हमने trapezoidal rule के बारे में देखा, जिसमें मैंने आपको बताया कि कैसे छोटे-छोटे ट्रेपेजॉइडल को कंसीडर करके हम एरिया फाइंड कर सकते हैं which is bounded by f of x between a to b. So, uh, इस वीडियो में मैं आपको Simpson's 1/3 रूल के बारे में बताऊंगा, जो बेसिकली ट्रेपेजॉइडल ना कंसीडर करके पैराबोला वाला शेप यूज़ करता है। तो बेसिकली इसका कंसेप्ट ये है कि जब आप ट्रेपेजॉइडल यहाँ पे कंसीडर कर रहे हैं तो आप देख रहे हैं ये एरिया छूट जा रही है कर्व की, है ना। तो अगर ये जो मैंने लाइन कंसीडर किया है, ये लाइन कंसीडर ना करते हुए अगर हम एक पैराबोलिक शेप कंसीडर करें जो तीनों पॉइंट से पास होगा, तब हम जो हमें एरर मिल रहा है उसे रिड्यूस कर सकते हैं। तो आइए मैं आपको एनिमेशन के थ्रू बताता हूँ कि कैसे हम अगर ट्रेपेजॉइडल ना कंसीडर करके यहाँ पर जो अपर साइड है इसे एक पैराबोला, parabolic curve कंसीडर करें तो इस एरर को रिड्यूस किया जा सकता है, और इससे जो हमारा डेरिवेशन, अ, डिराइव होगा उसे हम Simpson's 1/3 रूल कहते हैं। 1/3 इसलिए क्योंकि जो फाइनल आंसर रहेगा उसमें 1/3 आपको ये टर्म दिखेगा। सो आइए इस कंसेप्ट को देखते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने, अ, एक कर्व ड्रॉ किया है जिसे आपको अज्यूम करना है it is y equals to f of x. Then यहाँ पर मैंने दो ट्रेपेजियम ड्रॉ किए हैं। ट्रेपेजियम ड्रॉ करने के लिए मैंने तीन लाइंस ड्रॉ की है और उनके जो टॉप मोस्ट पॉइंट थे उन्हें मैंने कनेक्ट किया है थ्रू लाइन। ओके, सो अगर आप ट्रेपेजियम के एरिया को कंसीडर करेंगे, एक्चुअली में मुझे कैलकुलेट क्या करना है, सपोज ये पॉइंट एक्स नॉट है, ये एक्स वन है और ये एक्स टू है, तो मुझे एक्स, अ, नॉट से लेकर एक्स टू तक सपोज एरिया फाइंड करनी है। किसकी एरिया? एफ ऑफ एक्स की। तो ये जो एफ ऑफ एक्स का ये शेप देख रहे हैं आप, ये वाला शेप, ये पूरा का पूरा शेप, इतना शेप कितना एरिया बना रहा है एक्स, अ, नॉट से लेकर एक्स टू तक, ये मुझे फाइंड करना है। तो बट, बट मैं क्या कर रहा हूँ, मैं, अ, ट्रेपेजियम के थ्रू फाइंड कर रहा हूँ। बट अगर आप ट्रेपेजियम के थ्रू एरिया फाइंड करेंगे ना तो कुछ एरिया छूट जाएगी। कौन कौन सी, अ, एरिया छूटेगी देखिएगा, ये जो पार्ट दिख रहा है इतना जो आपको गैप दिख रहा है, ये, ये वाला छूट जाएगा, और यहाँ पर ये जो गैप है इतना छूट जा रहा है, क्योंकि ये लाइन के बिलो ही तो ट्रेपेजियम के एरिया है ना, उसके ऊपर वाला तो पार्ट नहीं है। तो ट्रेपेजियम के एरिया में इतना एरर रहेगा, यानी ट्रेपेजियम की एरिया प्लस करेंगे आप तो आपको एफ ऑफ एक्स की टोटल एरिया नहीं मिलेगी एक्स नॉट से लेकर एक्स टू तक, कुछ एरर रहेगा। तो इस एरर को मिनिमाइज कैसे करें, तो इसके लिए हमें क्या करना होगा बेसिकली मालूम है, जो Simpson's 1/3 rule use करता है उसको मैं बताता हूँ आपको यहाँ पर कि, अ, जो आपने टॉप मोस्ट पॉइंट्स को लाइन से कनेक्ट किया है ना, उसकी जगह उसको कर्व से कनेक्ट कीजिए। तो 1/3 में हम parabolic curve लेते हैं, तो हम तीन पॉइंट सिलेक्ट करते हैं, उन्हें स्ट्रेट लाइन से कनेक्ट करके ट्रेपेजियम ना बनाते हुए हम उ-, वो तीनों पॉइंट को एक पैराबोला से कनेक्ट करते हैं ताकि एरर रिड्यूस हो जाए। तो मैं आपको पैराबोला ड्रॉ करके यहाँ पर दिखाता हूँ, तब आप उसे बेहतरीन समझ जाएंगे। देखिए अब जो ग्रीन कलर में आपको पैराबोला दिख रहा है, क्लियरली देख सकते हैं, ये जो ग्रीन कलर का पैराबोला है ये तीनों पॉइंट से पास हो रहा है, और देखेंगे आप ऑलमोस्ट उसने कर्व को पूरा ओवरलैप कर लिया है। यानी अगर मैं आपसे पूछूँ अब कि भाई अपने पास, अ, ये जो पैराबोला है इस शेप में, ये टोटल कितनी एरिया बना रहा है एक्स नॉट से लेकर एक्स टू तक, तो आंसर है ये जो पूरा का पूरा पैराबोला है यहाँ से लेकर आप पूरी एरिया कैलकुलेट करेंगे, करेक्ट ना।
पूरा डाउन तक। सो, अब यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, आप देख सकते हैं कि जो चीज़ ट्रेपेजियम इंक्लूड नहीं कर पा रहा था, यानी ये ये वाला पार्ट देख रहे हैं, और यहाँ पर भी जो ये पार्ट जो छूटा था वो हमारा पैराबोला इंक्लूड कर ले रहा है, यानी इस वाले केस में थोड़ा एरर कम मिलेगा। सो, यहाँ पर फ्रेंड्स अगर जैसे जैसे मैं दोनों साइड्स को और क्लोज करते आऊँगा तो आप देखेंगे क्लोज करने पे एरर और कम होते आएगा, और किस तरह पूरा का पूरा पैराबोला जो है वो कर्व को ओवरलैप ही कर लिया है। तो ये बेसिक कंसेप्ट है simpson's 1/3 रूल का, जिसमें हम आ, क्या करते हैं, दोनों साइड को, सॉरी दोनों साइड नहीं, तीनों पॉइंट्स को ज्वाइन करते हैं एक parabolic curve से। ऐसा करने से एरर रिड्यूस हो जाता है। तो अब क्वेश्चन है कि अब हम कैसे फाइंड करेंगे यहाँ पर एरिया को। तो बेसिकली हम करने ये वाले हैं कि जो तीन मैंने साइड्स ड्रॉ किए हैं ना, आपको पहले तीन साइड्स कंसीडर करने हैं कुछ इस तरह। मैं आपको ड्रॉ करके वापस से बताता हूँ, देखिएगा। देन यहाँ पर मैंने तीनों पॉइंट्स को किससे ज्वाइन किया है, एक पैराबोला से ज्वाइन किया है। अब ये पैराबोला की मुझे एरिया निकालनी होगी from x naught to x two. तो ये जो एरिया होगी, इसी एरिया को अगर मैं फाइंड करूँगा तो मुझे अप्रॉक्सीमेटली वो एरिया मिल जाएगा जो एफ ऑफ एक्स बना रहा है एक्स नॉट से लेकर एक्स टू तक। ऑब्वियसली थोड़ा सा एरर तो रहेगा ही, बट अब एरर थोड़ा कम रहेगा। तो अगर ऐसी फ्रेंड्स मेरे पास आ, मुझे बोला रहता कि भाई यहाँ से लेकर सपोज एक रैंडम पॉइंट ए से लेकर एक रैंडम पॉइंट बी तक मुझे निकालना है, तो क्या मैं तीन ही पॉइंट कंसीडर करूँगा क्या? नहीं, हम बहुत सारे पॉइंट कंसीडर करेंगे। जैसे हम यहाँ पर क्या करेंगे बेसिकली आपको मैं बताता हूँ, देखिए सबसे पहले जैसे मुझे बोला गया कि भाई यहाँ से लेकर यहाँ तक पूरी एरिया फाइंड करो, तो मैं क्या करूँगा, स्टार्ट में ऐसे तीन पहले लाइन ड्रॉ करूँगा और फिर वो तीनों लाइन को मैं कनेक्ट, जो टॉप मोस्ट उनके पॉइंट्स हैं उनको हम कनेक्ट करेंगे पैराबोला से, देन हम उसकी एरिया निकालेंगे, ठीक है। फिर इसके बाद क्या करेंगे, नेक्स्ट लाइन ड्रॉ करेंगे, तो उसको मैं अलग कलर से दिखाता हूँ। तो इसके आगे हम और दो लाइन ड्रॉ करेंगे। सो जो दो आगे दो लाइन ड्रॉ किया है उसको अगेन हम प्रीवियस वाला जो एक पॉइंट था वो ये और ये, इसको अगेन कनेक्ट करेंगे पैराबोला से, फिर उसकी एरिया निकालेंगे। इस तरह आगे दो दो लाइन और ड्रॉ करते हुए तीन तीन पॉइंट सिलेक्ट करके पैराबोला ड्रॉ करके हम एरिया कैलकुलेट करते आएंगे और ऐसे कैलकुलेट करते करते यहाँ तक पहुँचेंगे। अगर आपको ये नहीं समझा रहेगा तो आपको मैं अब एक एनिमेशन दिखाता हूँ, तो आपका कंसेप्ट पूरी तरह से क्लियर हो जाएगा। So let's see this animation. So यहाँ पे फ्रेंड्स मैंने कर्व ड्रॉ किया है जो आपको अज्यूम करना है, it is y equals to f of x, and then यहाँ पर मैं बेसिकली एरिया फाइंड करूँगा इस पॉइंट, सपोज इसको मिलता हूँ एक्स नॉट से लेकर ये लास्ट वाला पॉइंट एक्स एन तक। तो अब मैं आपको एक एनिमेशन शो करूंगा जिसमें आपको मैं बताऊंगा कि कैसे हम पैराबोला से इस एरिया को फाइंड करने वाले हैं। तो यहाँ पर आपको कुछ delta x equals to two दिखता होगा। ये बेसिकली क्या रिप्रेजेंट कर रहा है कि जो आप तीन पॉइंट चूज़ कर रहे हैं उसमें दो पॉइंट के बीच में डिस्टेंस कितना है। तो इनिशियली मैं आपको बताऊंगा कि कैसे अगर टू यूनिट का डिस्टेंस रखे फिर उस डिस्टेंस को रिड्यूस करते जाएँ तो कैसे एरर भी रिड्यूस होते जाता है। सो, यहाँ पर मैं आपको उस चीज़ को पहले मैनुअली करके दिखाता हूँ, फिर एनिमेशन से देखेंगे। सो इनिशियली टू यूनिट्स का डिस्टेंस यानी आपने पहला ये पॉइंट चूज़ किया, जो नेक्स्ट पॉइंट रहेगा वो टू यूनिट्स आगे रहेगा। सो, यहाँ से टू यूनिट्स आगे यानी यहाँ पर कुछ, देन इससे टू यूनिट और आगे थर्ड वाला पॉइंट रहेगा। तो मैं अब तीनों पॉइंट को क्या करूँगा, एक parabolic curve से ज्वाइन करूँगा। तो एक पैराबोला जो ये तीनों पॉइंट से पास हो ऐसा मैं पैराबोला कंसीडर करूँगा। देन उस पैराबोला की एरिया मैं फाइंड करूँगा। तो ये जो एरिया मुझे मिलेगी इसके बाद मैं क्या करूँगा, अब इस पॉइंट से आगे दो यूनिट डिस्टेंस पे नेक्स्ट पॉइंट लूँगा, फिर इधर से दो यूनिट डिस्टेंस पे मैं पॉइंट लूँगा तो यहाँ पहुँच जाऊँगा। फिर मैं ये तीनों से पास होने वाले एक पैराबोला को ड्रॉ करूँगा। हर बार पैराबोला की इक्वेशन चेंज होती जाएगी, वो मैं आगे मैं आपको डिराइव करके बताऊँगा। सो फिर हम इसकी एरिया फाइंड करेंगे, देन हम दोनों को सम करेंगे तो हमें जो अप्रॉक्सीमेटली जो कर्व हमारा f of x area bound कर रहा है एक्स नॉट से लेकर एक्स एन तक, ये पता चल जाएगा। फिर भी यहाँ पर कुछ एरर होगा, उस एरर को कैसे रिड्यूस कर सकते हैं, डेल्टा एक्स को और कम कीजिए, यानी जो दो पॉइंट्स आप चूज़ कर रहे हैं ना उसको और पास लीजिए। तो मैं आपको ना इस चीज़ को एनिमेशन से एनिमेशन के थ्रू दिखाता हूँ। सो इस एनिमेशन को देखिए, जहाँ पर आप देख रहे हैं पहले मैंने तीन पॉइंट चूज़ किया दो यूनिट डिस्टेंस पे, है ना, फिर आगे के तीन चूज़ किए, देन उनकी एरिया को निकाला। तो आप देख रहे हैं कुछ एरिया छूट जा रही है। और मैं, अब मैं पॉइंट और क्लोज चूज़ करूँगा वन यूनिट डिस्टेंस पे, तो आप देख रहे हैं कि अब जो है वो एरर कम है प्रीवियस वाले से, ठीक है। तो आप वीडियो बैक करके फिर से देखिएगा। सो सी, अब अगर और पास में मैं तीन पॉइंट्स लूँ तब आप देख रहे हैं कि जैसे जैसे पास में पॉइंट्स ले रहा हूँ वैसे वैसे जो मैं पैराबोला तीनों से ड्रॉ कर रहा हूँ ना वो कर्व को ऑलमोस्ट ओवरलैप करने लग रहा है। सो इस तरह फ्रेंड्स हम जितना पास लेंगे तीन पॉइंट्स को उतना वो ज़्यादा एक्यूरेटली एरिया को कवर करेंगे। सो आइए फ्रेंड्स अब मैं आपको बताता हूँ इसे नेक्स्ट यहाँ पर कि कैसे हम अब फॉर्मूले के थ्रू इस एरिया को डिराइव कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं पहले आपको एक रैंडम कर्व दिखाता हूँ, देखिएगा। यहाँ पर हम तीन लाइंस ड्रॉ करेंगे जिनके जो टॉप मोस्ट पॉइंट है वो जहाँ पर कर्व को टच कर रहे हैं उस कर्व से हम एक पैराबोला ड्रॉ करेंगे। देन वो जो पैराबोला तीनों पॉइंट से पास होगा उसकी एरिया हम विद रिस्पेक्ट टू ये तीन पॉइंट निकालेंगे, जिसे मैं कहता हूँ x naught, x one and x two. तो हम पैराबोला की एरिया एक्स एक्स नॉट से लेकर एक्स टू तक निकालेंगे। फिर एक्चुअली में यहाँ पर मुझे सपोज uh, यहाँ तक एरिया फाइंड करनी है टोटल, तो हम लोग क्या करेंगे, ऐसी और भी लाइन कंसीडर करते जाएंगे, हर सिचुएशन पे अलग अलग पैराबोला कंसीडर करेंगे। बट क्वेश्चन ये है कि भाई पैराबोला की इक्वेशन क्या होगी। तो अगर आपको कोनिक्स चैप्टर आता होगा अच्छे से तो आपको ये चीज़ पता होगी, अगर नहीं भी पता तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर मैं बताता हूँ आपको। देखिए जो पैराबोला की जनरल इक्वेशन हम कंसीडर करेंगे वो होगा y equals to a plus b times x minus, इस तीनों में से कोई एक नॉन पॉइंट जो भी आपको पता है वो ले लो, तीनों में से कोई भी ले सकते हैं। तो मैं एक्स वन लेता हूँ, then c times x minus x one का होल स्क्वायर। यानी आपको बस ये, ये याद रखना है कि पैराबोला की इक्वेशन में y का पावर वन और x का पावर टू होता है। एक और पैराबोला होता है जिसमें x की पावर वन और y का पावर टू होता है। फिलहाल हम लोग ये वाला चूज़ कर रहे हैं, ठीक है। सो, यहाँ पर हर एक पैराबोला हम लोग ऐसा वर्टिकल वर्टिकल चूज़ करते जा रहे हैं ना, यानी पैराबोला अलोंग मतलब जो उसका डायरेक्शन है वो ऊपर की तरफ है। सो, आप कोई भी पैराबोला ले सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि आपको यही वाला कंसीडर करना है। मैं आपको इसके थ्रू यहाँ डेरिवेशन बताने वाला हूँ। सो, यह है पैराबोला की इक्वेशन। अब मुझे एक बात बताइएगा, ये जो पॉइंट है यहाँ पर, इस पॉइंट के लिए वन मिनट, यहाँ पे थोड़ा मैं कलर चेंज करके आपको बताता हूँ। सो फ्रेंड्स, ये जो अपने पास पॉइंट है, अगर मैं इस पॉइंट के लिए कैलकुलेट करूँ वाई कोऑर्डिनेट, तो ज़रा इस चीज़ को मैं थोड़ा सा डार्क करके दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पर ये जो फर्स्ट पॉइंट अपने पास है, इसका एक्स कोऑर्डिनेट क्या रहेगा, obviously x naught. Y coordinate क्या रहेगा, तो मैं अगर इस इक्वेशन में एक्स की जगह एक्स नॉट पुट कर दूं तो मुझे वाई कोऑर्डिनेट पता चल जाएगा, बिकॉज ये जो पैराबोला है ये तीनों पॉइंट से पास हो रहा है ना, तो अगर वो पॉइंट पैराबोला पे लाई कर रहा है तो उसकी इक्वेशन को सेटिस्फाई भी तो करेगा। तो यहाँ पर अगर मैं एक्स की जगह एक्स नॉट पुट कर दूँ तो मुझे करस्पॉन्डिंग वाई नॉट मिल जाएगा, यानी ये पॉइंट का वाई कोऑर्डिनेट। सो वही मैं यहाँ पर करूँगा। So y naught will be equal to a plus b times x naught minus x one plus c times x naught minus x one the whole square. Similarly friends, यहाँ पर जो वाई वन होगा, यानी नेक्स्ट वाले यहाँ पर जो पॉइंट है उसका y coordinate a plus x की जगह एक्स वन पुट करेंगे तो x one minus x one zero, x one minus x one zero, सिर्फ ए बचेगा, ठीक है। तो अब इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट पॉइंट का कोऑर्डिनेट होगा वाई, वो वाई टू होगा एक्स टू के लिए। तो क्या होगा इस पॉइंट के लिए वाई कोऑर्डिनेट, यहाँ पर एक्स की जगह एक्स टू पुट करना है, यानी a plus b times x two minus x one plus c times x two minus x one the whole square. अब एक चीज़ यहाँ देखिएगा, ये जो विड्थ है ना, दो यहाँ पर तीनों लाइन के बीच में जो विड्थ दिख रहा है वो सेम है हमेशा, यानी x one minus x naught जितना रहेगा उतना ही x two minus x one रहेगा, यानी एक्स टू से एक्स वन घटाइए, एक्स, एक्स वन से एक्स नॉट घटाइए, डिफरेंस सेम रहेगा बिकॉज विड्थ सेम है। तो इस डिफरेंस को मैं सपोज एच कहता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग इन इक्वेशंस में इस वैल्यू को सब्सटीट्यूट करेंगे। सो आप फ्रेंड्स देखेंगे यहाँ पर हमें मिलेगा आंसर, वाई नॉट का आंसर मिलेगा ए, देन देखिए x one minus x naught h है, तो x naught minus x one क्या रहेगा, माइनस एच, करेक्ट ना। अगर आपको नहीं समझा माइनस कॉमन ले लीजिए, then you will get bracket में x one minus x naught जो एच है, तो हमें मिलेगा minus b h plus then यहाँ पर x naught minus x one minus h रहेगा, बट उसका स्क्वायर प्लस एच स्क्वायर होगा, so c h square. Then we have Y one equals to a, ये तो एज इट इज़ रहेगा। तो मैं पूरे एक्सप्रेशन को किस में कन्वर्ट कर रहा हूँ, एच के टर्म में। Then we have y two equals to a plus b, x two minus x one क्या है, एच है, देन सी, सिमिलरली ये भी क्या होगा, एच, देन उसका स्क्वायर। तो अब ये जो चीज़ है इसी का मैं आगे यूज़ करने वाला हूँ, इसे अच्छे से नोट कीजिएगा। मुझे लग रहा है वीडियो देखते देखते आप नोट्स लिखते जा रहे हैं। तो अब यहाँ पर क्वेश्चन ये है कि पैराबोला जो ये तीनों पॉइंट से पास होगा उसकी एरिया को कैसे फाइंड करेंगे। सो बेसिकली हमें करना क्या है, एरिया का मतलब क्या होता है, integration. So we will integrate equation of parabola that, that is this y from x naught to x two, ठीक है, विद रिस्पेक्ट टू एक्स। तो अब इसका आंसर क्या होगा, तो इसके लिए मैं यहाँ पर इस कैलकुलेशन को रफ कर देता हूँ। सो आप सारा पॉइंट नोट कर लीजिएगा, और एग्जाम में प्रूफ बोला गया है, मतलब एग्जाम में प्रूफ आ भी सकता है क्योंकि सिलेबस में प्रूफ मेंशन है इस चैप्टर का, तो आपको अच्छे से ही प्रूफ याद करके जाना है। तो देखिएगा यहाँ पर अब जो हमें नेक्स्ट यहाँ पर जो सिंप्लीफिकेशन होगा वो ये इस तरह होगा कि एक्स नॉट जो है उसको मैं एक्स वन के टर्म में कंसीडर कन्वर्ट करूँगा। क्यों? क्योंकि जो वाई की इक्वेशन मैंने लिखी थी कुछ देर पहले वो क्या था, a plus b then x minus x one plus c times x minus x one the whole square d x, ठीक है। तो ये y की इक्वेशन एक्स वन के टर्म में है, तो जो एक्स नॉट देख रहे हैं ना आप, पहले यहाँ पर देखिएगा x one minus x naught क्या है, एच है, तो जो एक्स नॉट है वो क्या होगा, एक्स वन माइनस एच, इसलिए इस एक्स नॉट को मैं लिख सकता हूँ एक्स वन माइनस एच। अच्छा, नहीं लिखते थे तो भी चलता था, ऐसा कुछ नहीं है, बट uh, सब कुछ एक्स वन में रहेगा तो सब्सटीट्यूशन ईजी होगा, जो आपको अभी थोड़ी देर में समझेगा। सिमिलरली फ्रेंड्स आप देखेंगे x two minus x one क्या है, x two minus x one है h, therefore we have x two equals to x one plus h. So यहाँ पर हम लोग पुट करेंगे एक्स टू की जगह एक्स वन प्लस एच। तो अब इस integration को कैसे सॉल्व करेंगे, बहुत ही आसान है। सो, यहाँ पर बेसिकली हम सब्सटीट्यूशन मेथड का यूज़ करेंगे। सो, क्या करेंगे, x माइनस एक्स वन जो है उसको कंसीडर कर लेंगे सपोज टी। तो अगर हम इसे टी कंसीडर कर ले तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि डी एक्स इक्वल्स टू हो जाएगा डी टी, करेक्ट। एंड uh, नया लिमिट फाइंड करेंगे तो जब यहाँ पर x की value x one minus h है, तो यहाँ पर अगर हम लोग x one minus h put करें तो उसमें से माइनस एक्स वन सब्ट्रैक्ट होगा तो ये कैंसिल हो जाएगा और टी का आंसर आएगा माइनस एच, यानी अब नई लिमिट आएगी माइनस एच। सिमिलरली जब x की value x one plus h है तो यहाँ पर x की जगह x one plus h put करें तो हमें t का आंसर मिलेगा एच। देन यहाँ पर a देन बी टाइम्स, देखिए x माइनस एक्स वन को तो हमने टी ले लिया है तो t plus c times t square then d x की जगह डी टी। तो मुझे लगता है अब आप इस integration को सॉल्व कर सकते हैं, तो इसे मैं यहाँ पर कैलकुलेट करके दिखाता हूँ।
So now we have, suppose इसका आंसर मैं देता हूँ I, okay, so I equals to A का integration क्या होगा, ए कांस्टेंट है तो सिर्फ टी मिलेगा, माइनस एच से लेकर एच तक। देन बी नेक्स्ट टी का integration होगा t square by two, then minus h से लेकर एच तक, उसके बाद वाला c by three t cube minus h से लेकर एच तक। So now this is equal to, यहाँ पर फ्रेंड्स पहले अपर लिमिट एच पुट करेंगे, then minus lower limit put करेंगे तो टू एच मिलेगा। सिमिलरली यहाँ पर हमें नेक्स्ट टर्म मिलेगा b by two, upper limit put कीजिए और h square, lower limit put कीजिए माइनस एच स्क्वायर यानी एच स्क्वायर ही होगा, कैंसिल होकर जीरो हो जाएगा। सिमिलरली आप देखेंगे नेक्स्ट वाला जो टर्म है वो मिलेगा c by three, upper limit h put कीजिए h cube minus lower limit minus h put कीजिए, माइनस एच क्यूब क्या होगा, माइनस ऑफ एच क्यूब, तो ये प्लस हो जाएगा एच क्यूब, ठीक है। सो फाइनल आंसर क्या मिलेगा, two a h plus two c by three h cube. तो पूरे इक्वेशन से हम लोग कॉमन ले सकते हैं एच बाय थ्री को। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको ब्रैकेट में यहाँ पर जो एक्सप्रेशन मिलेगा वो होगा six a plus two c h square. तो ऐसा मैंने इसलिए किया क्योंकि अगर आप थोड़ा देखेंगे आपके पास वाई नॉट का एक्सप्रेशन है, वाई वन का एक्सप्रेशन है एंड वाई टू का एक्सप्रेशन है। तो ज़रा फ्रेंड्स आप वाई वन में four times, sorry y naught में four times y one add करके उसमें वाई टू ऐड कीजिए, यानी कि uh, यहाँ पर आप अगर फाइंड करेंगे y naught plus four times y one plus y two, तो आपको मिलेगा six a plus two c h square. आप करके देखिएगा, इसके अंदर फोर टाइम्स ये प्लस कीजिए, फिर ये प्लस कीजिए, तो ऑटोमेटिक ऑटोमेटिकली आप देखेंगे ये और ये कैंसिल हो जा रहा है, ये यहाँ पर then c h square c h square two c h square, इसका फोर टाइम्स है तो फोर टाइम्स ए प्लस यहाँ पर ए फाइव, यहाँ से ए सिक्स, तो सिक्स ए एच स्क्वायर मिलेगा, ठीक है। तो अब मैं इसे मिटा देता हूँ, इसका काम हो चुका है, इसी के लिए यहाँ पर मैंने इसको लिख के रखा था। तो अब ये जो अपने पास यहाँ पे सिक्स ए टू सॉरी जो यहाँ पे फ्रेंड्स हमें six a plus two c c h square दिख रहा है, ये हम यहाँ पर सब्सटीट्यूट कर सकते हैं इसकी जगह y naught plus four y one plus y two square. इसलिए मैं कह सकता हूँ कि ये तीन जो पॉइंट थे, यहाँ से जो पैराबोला पास हो रहा था उसकी एरिया, तो यहाँ पर फाइनल जो एरिया में मिलेगी, ये मैं integration को रफ कर देता हूँ। So we have final area जिसे मैं कहता हूँ a one equals to a one, मतलब समझ रहे हैं, यानी ये जो फर्स्ट मैंने अभी तीन कंसीडर किया है उनके लिए उसका नाम मैं ए वन देता हूँ, H by three Then one minute, h by three, then bracket में y naught plus four y one plus y two. Then friends अब आगे जो होगा उसे ध्यान से देखिएगा। सो, मुझे लग रहा है आपको पूरा का पूरा कंसेप्ट अच्छे से समझ गया कि कैसे पैराबोला लेके हम integration फाइंड कर रहे हैं। बस यहाँ पर एक चीज़ आपको जो थोड़ा सा कम समझा होगा वो पैराबोला की इक्वेशन। तो आपको कोनिक्स चैप्टर ये ट्वेल्थ में था, अगर आपने पढ़ा होगा तो आपको वो भी चीज़ समझ गई होगी, नहीं समझा होगा तो वीडियो के बाद आप ज़रूर इस चैप्टर को पढ़िएगा, क्योंकि आगे के सारे चैप्टर्स के लिए कोनिक सेक्शन आपको अच्छे से आना चाहिए। सो, यहाँ पर देखिए, अब हमें क्या करना था एक्चुअली मालूम है, यहाँ पर मैंने आपको पहले ही बताया था एक्स नॉट से लेकर मुझे एक्स एन तक एरिया फाइंड करनी है, यानी ऐसे और भी लाइंस मुझे आगे आगे इंटीग्रेट करने होंगे, जिसे मैं अब आपको एनिमेशन के थ्रू दिखाता हूँ। सो, अब इसके बाद मैं कुछ और लाइंस यहाँ पर कंसीडर करूँगा, देन ऐसे मुझे यहाँ तक पहुँचने का है। सो, हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, देखिए मैंने ये तीन पॉइंट को जोड़कर एरिया फाइंड कर लिया है ना, तो इसके लिए y था y नॉट, इसके लिए y था वाई वन, इसके लिए y था वाई टू, सिमिलरली इसके लिए सब y है वाई थ्री, इसके लिए y है वाई फोर, और ऐसे करते करते मुझे यहाँ तक पहुँचना है, ऐसे और लाइंस ड्रॉ करते करते। तो मैं क्या करूँगा, ये तीन का मैंने फाइंड किया एरिया ना, अब आगे के ये तीन का फाइंड करूँगा, तो यही फॉर्मूला यूज़ होगी। इसे मैं कहता हूँ ए टू। तो ए टू क्या होगा, ए टू यानी नेक्स्ट जो यहाँ वाला यहाँ पर हमें दिख रहा है उसकी एरिया, ठीक है, ये नेक्स्ट जो मैंने तीन लाइन ड्रॉ किया है इसकी एरिया फाइंड करूँगा, तो उसका फॉर्मूला होगा एच बाई थ्री। अब जरा ऑब्जर्व कीजिए क्या करना है, फर्स्ट वाला जो पॉइंट है यानी ये, इसका वाई कोऑर्डिनेट वाई टू है ना, then four times of middle वाला जो पॉइंट है उसका वाई कोऑर्डिनेट यानी वाई थ्री। मतलब कंसेप्ट आपको याद रखना है, वाई, पहला जो वाई कोऑर्डिनेट है वो प्लस फोर टाइम्स मिड वाला, देन लास्ट वाला जो वाई फोर है। सिमिलरली फ्रेंड्स ऐसा ये चलते जाएगा और लास्ट में जो हमें एरिया मिलेगी जिसे मैं सपोज कहता हूँ ए एन, वो क्या होगा एच बाई थ्री। तो ला देखिए लास्ट वाले लाइन के लिए वाई कोऑर्डिनेट वाई एन होगा, उसके पहले वाले के लिए वाई एन माइनस टू और उसके sorry y n minus one और उसके पहले वाले के लिए वाई एन माइनस टू। तो क्या करना है, y n minus two plus four times y n minus one plus y n. तो अगर हम लोग सारी एरिया को प्लस करें तो मुझे यहाँ से लेकर एक्स नॉट से लेकर एक्स तक, एक्स एन तक एरिया मिल जाएगी। तो अब इसे हम सम करेंगे और हमें टोटल डिजायर्ड एरिया ए मिलेगी। एच बाई थ्री कॉमन ले सकते हैं और आप देखेंगे यहाँ पर four y one, four y three जो भी यहाँ पर टर्म्स हैं उसे हम फोर कॉमन ले लेते हैं, तो हमें मिलेगा four times y one plus y three. आप देख रहे हैं सारे और टर्म्स है वन थ्री, देन नेक्स्ट वाला का कोफिशिएंट क्या होगा वाई फाइव, ठीक है। देन अब आप देखेंगे कि वाई टू यहाँ है, वाई टू यहाँ है। सिमिलरली फ्रेंड्स आगे अगर आप ए थ्री फाइंड करते थे ना तो उसके लिए y four initial point, sorry उसके लिए यहाँ पर देखिए y, y naught y one y two then y three and y four हमने कंसिडर किया है। तो नेक्स्ट वाला और लाइन ड्रॉ करते थे, अगर दो और पॉइंट चूज करते थे तो इनिशियल वाला क्या रहता था वाई फोर रहता था, फिर वाई फाइव वाई सिक्स। तो ए थ्री क्या आता था h three y four plus four times y five plus y six. मतलब आप शॉर्टकट भी याद कर सकते हैं, ये दोनों इवन होंगे हमेशा इनके कोफिशिएंट, और बीच वाले का ऑड रहेगा, ठीक है। सो आप देखेंगे वाई फोर भी कितनी बार आ रहा है, दो बार आ रहा है, यानी जो इवन वाले रहेंगे ना पेयर्स वो दो बार आएंगे, यानी ट्वाइस ऑफ वाई टू जो पहला दो बार आया, देन वाई फोर, और ऐसे करते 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 लास्ट तक, ठीक है। देन वो कौन से पॉइंट्स है जिन जो मतलब जिनके लिए कोई भी डुप्लीकेट नहीं रहेगा, y naught and y n, then ये दो बच जाएंगे, ठीक है। सो जो टोटल area होगी उसकी शॉर्टकट हम बना सकते हैं formula h by three, then bracket में यहाँ पे देख सकते हैं y naught and y n क्या है, एक्सट्रीम ऑर्डिनेट्स, यानी शुरू और लास्ट पॉइंट के वाई कोऑर्डिनेट्स हैं, तो उसे मैं कैपिटल एक्स कहता हूँ। Then two times of even ordinates, ordinate मतलब वाई कोऑर्डिनेट होता है, ठीक है, तो उसे मैं लिखता हूँ e, then four times of odd ordinates, ये सारे ऑड नंबर्स हैं, ठीक है, यानी कोफिशिएंट यहाँ पर ऑड्स हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको इस तरह फॉर्मूला याद रखना है, h by three x plus two e plus four o. तो आइए आपको मैं क्वेश्चंस के जरिए समझाता हूँ कि इसे अप्लाई कैसे किया जाता है। तो क्वेश्चन के लिए आप कैटेगरीज में जा सॉरी क्लास में जा सकते हैं, क्लास बी में, जिसमें मैंने simpson's 1/3 रूल के प्रॉब्लम सॉल्व कराए हैं। तो आइए अब इसके बाद हम कुछ और भी सिम्पसन्स के मॉडिफाइड रूल देखते हैं, जैसे थ्री एट्थ। अगर आपको ये थ्री समझ गया है तो आप प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। सो इसके लिए आपको क्लास बी में जाना है सेक्शन में, एंड वहाँ पे बहुत सारे न्यूमेरिकल्स हमने कवर किए हैं। Thank you so much.